नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ HDFC लाइफ के बारे में। तो HDFC लाइफ के बारे में आज बात करूँगा क्योंकि ये जो कंपनी है बहुत दिनों तक एक सोया सोया हुआ एक शेर के तरह चल रहा है। मतलब अभी इसका नींद अभी नहीं भागा, मतलब भागा है, क्योंकि जब तक इसका नींद नहीं भागेंगे तब तक इस कंपनी अभी एक साइड बेसिस पैटर्न में चल, चल रहा है। जब इसका नींद, अ, म-, टूट जाएगा तब देखना इस कंपनी रॉकेट की तरह भागेंगे, क्योंकि इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस है आपको मैं अभी दिखाऊंगा, आप देखना कितना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है। और इंश्योरेंस सेक्टर का जितने सारे actually HDFC लाइफ एक इंश्योरेंस सेक्टर है, एक इंश्योरेंस कंपनी है, तो इंश्योरेंस सेक्टर का जितने सारे कंपनीज है इंडिया का जितने सारे, वो नंबर वन पोजीशन में है। हाँ, ऑब्वियसली LIC नंबर वन है। LIC अभी तक मार्केट में लिस्टिंग नहीं हुआ, जब मार्केट में लिस्टिंग हो जाएगा तब नंबर वन LIC बन जाएगा ऑब्वियसली, क्योंकि LIC का मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत बहुत बढ़िया है HDFC के तुलना से। तो HDFC अभी फिलहाल जो मार्केट में लिस्टिंग है जितने सारे कंपनीज उसमें देखा जाए कंपनी नंबर वन है। तो इस कंपनी के ऊपर आप, आप निवेश करके रखे हैं तो भरोसा रखिए, ज़बरदस्त कंपनी है, क्योंकि इस कंपनी का परफॉर्मेंस आपको फाइव स्टार रेटिंग वाला परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो चलो देख लेते हैं कंपनी के डिटेल्स के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले यही कहूँगा, अभी तक आपने इस टेलीग्राम, उम, चैनल में ज्वाइन हो तो मेरा टेलीग्राम चैनल में लिंक में जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। हमारा वो जो ग्रुप है उस ग्रुप में जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। आप इंट्राडे ट्रेडिंग में काम करते हैं तो ज्वाइन हो जाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो वहाँ पे भी लिंक दिया गया है, उस लिंक को जाकर आप ओपन करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपको daily basis stock market information और अपडेट्स चाहिए तो हमेशा बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो पिछले दिनों में जब मार्केट क्लोजिंग हुआ था, आप यहाँ पे देख सकते हैं पिछले दिनों में एक ज़बरदस्त, अ, मतलब परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिला था। तो ओवरऑल बात करूँ, कंपनी पिछले दिनों में करीबन ढाई परसेंट तक तेजी देखने को मिला। फुलफिल देखा जाए तो ढाई परसेंट नहीं हुआ, two point three three percent हुआ। तो फिर भी इतना तेजी के पीछे तो कारण तो जरूर है। तो मैं यहाँ पे कारण आपको डिस्कस नहीं करूँगा आज। आज मैं बात करूँगा आपको इस कंपनी के बारे में पूरा डिटेल्स में बताऊँगा, तो वीडियो को पूरा देखते जाना और टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में भी दिखाऊंगा। तो कंपनी का एक पाँच दिन के चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो करीबन करीबन दो परसेंट तक आपको रिटर्न, और एक मंथ के दिखा दूँ तो करीबन साढ़े तीन परसेंट तक नेगेटिव रिटर्न। क्योंकि देखिए आप सभी जानते हैं मार्केट में एक, अ, भारी भरकम गिरावट चल रहा था, तो इसलिए ये भी एक इंश्योरेंस सेक्टर है, तो एक फाइनेंस सेक्टर है, तो यहाँ पे भी तो भारी भरकम गिरावट देखने को जरूर मिलेगा। सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो यहाँ पे स-, करीबन तीन परसेंट तक नेगेटिव रिटर्न यहाँ पे मिल चुका है। एक साल की बात करूँ तो करीबन साढ़े सात परसेंट का नेगेटिव रिटर्न। तो पाँच साल की बात करूँ तो करीबन 92 परसेंट का रिटर्न दिया। जो कंपनी का अभी फ़िलहाल देखा जाए मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आप ओपन कर दे तो 92 परसेंट का रिटर्न। तो कंपनी जो स्टार्ट हुआ था करीबन 2017 से, तो देखा जाए कंपनी अभी पाँच साल हुआ है, उससे ज़्यादा अभी तक देखने को नहीं मिला। तो कंपनी को जिस तरीके से भागना चाहिए था उसके हिसाब से कंपनी उस तरीके से अभी तक नहीं तेजी देखने को मिला। आप लाइफ टाइम का चार्ट पैटर्न देख लीजिएगा किस तरीके से वोलाटिलिटी है। आप कहेंगे सर इस तरीके से वोलाटिलिटी में मैं कैसे निवेश करूँ, कैसे भरोसा करूँ? देखिए भरोसा आपको आएगा, अभी मैं आपको डिटेल्स दिखा देता हूँ। देखिए सबसे पहली बात, कंपनी का जो पेरेंट कंपनी है ऑब्वियसली HDFC है। HDFC आप सभी जानते हैं, house development corporation, finance corporation. तो HDFC के हाथ इसके सबके इसके ऊपर है, पेरेंट कंपनी है। तो HDFC आप सभी जानते हैं, तो हाउस डेवलपमेंट मतलब जितने सारे घर के लिए जो लोन लिया जाता है वो HDFC से लिया जाता है, मोटा मोटी एक बात करूँ तो। और HDFC लाइफ जो है वो ज़्यादातर इंश्योरेंस सेक्टर से बिलोंग करते हैं। तो अब यहाँ पे लिखा गया, आप देख सकते हैं लाइफ इंश्योरेंस कंपनी। तो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में देखा जाए कंपनी अभी फिलहाल नंबर वन पोजीशन में है। जितने सारे स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग हुआ कंपनी देखने को आपको मिलेगा। तो कंपनी का परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो उससे पहले एक डेटा आपको मैं दिखा देता हूँ। कंपनी का 52 वीक का जो हाई था वो सेकेंड सितंबर में किया था 775 और उसका लो था 627, वो 20 दिसंबर में किया था 2021 में। मतलब हाल ही फिलहाल देखा जाए एक हफ्ता पहले ही कंपनी ने लो किया था 52 वीक का और उसी से पिछले मंथ पहले ही हाई किया था। तो कितना अप्स एंड डाउन और कितना वोलेटिलिटी है इस कंपनी में आप देख सकते हैं। मगर इतना वोलेटिलिटी के बाद भी इस कंपनी के ऊपर आपको बने रहने के लिए मैं जरूर कहूँगा, क्योंकि कंपनी का आज दिन मतलब पिछले दिन का जो डिलीवरी है आप देख सकते हैं 58% का डिलीवरी उठाया गया है पिछले दिनों में। तो कंपनी का परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो कंपनी आपको लार्ज कैप देखने को मिलेगा, क्योंकि एक लाख थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ से भी ज़्यादा इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। करंट जो इसका प्राइस रेंज है वो 660 है, यहाँ पे एडजस्टमेंट अभी तक नहीं हुआ। तो आप देख सकते हैं कंपनी का जो पी रेशियो है मुझे बहुत बहुत हाई लेवल में देखने को मिल रहा है। तो देखिए कंपनी का अगर परफॉर्मेंस ठीक ठाक है तो पी रेशियो मेजर नहीं करते हैं, क्योंकि पी रेशियो उसका इंडस्ट्रीज पी रेशियो भी देखिए कितना हाई लेवल में है, 72 इसका इंडस्ट्रीज पी रेशियो, फिर भी उस, उस इंडस्ट्रीज में ज़बरदस्त काम हो रहा है। कंपनी का रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में बात करूँ तो 20% है, रिटर्न ऑफ इक्विटी के बारे में बात करूँ तो 17.5% है। दोनों ही एक एवरेज और अच्छा खासा जगह पे देखने को मिला है। कंपनी का जो डिविडेंड है करीबन करीबन पॉइंट थ्री वन परसेंट का डिविडेंड कंपनी दे चुके हैं। कंपनी का जो फेस वैल्यू है अभी भी दस रुपया देखने को मिल रहा है। तो कंपनी टोटली देखा जाए कंपनी के पास जो कर्जा है वो 600 करोड़ का कर्जा है, मगर कंपनी का जो एनुअल इनकम है करीबन 1300 करोड़। तो इस कंपनी का एनुअल इनकम इसका डेप्ट से कम है, तो इसलिए इस कंपनी को आप डेप्ट फ्री कंसीडर कर सकते हैं।
तो कंपनी का जो टोटल डेप्थ ऑफ इक्विटी है वो ना के बराबर है, पॉइंट ज़ीरो सेवन परसेंट। तो प्रोमोटर जो होल्डिंग है fifty three percent, three point eight percent है, मतलब एक अच्छा खासा प्रोमोटर होल्डिंग भी इस कंपनी के पास है। साथ ही साथ कंपनी का कोई भी प्लेजिंग नहीं है, मतलब प्रोमोटर कोई भी शेयर गिरवी नहीं रखा है, गिरवी रखकर माल कोई नहीं उठाया, मतलब उठा के रखा है। तो कंपनी का टोटल फ्री कैश फ्लो जो है, मतलब कंपनी के पास जो हाथ में जो कैश है वो 9600 करोड़ है। और कंपनी के ईपीएस के बारे में बात करूँ तो 5.74 पर रुपीज़ ईपीएस है। देखिए इतना ईपीएस अच्छा नहीं है क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस उतना अच्छा खासा देखने को नहीं मिला है। तो ओवरऑल कंपनी के बात करूँ, कंपनी आप देख सकते हैं HDFC life insurance company number one position में है। उसके बाद देखिए एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस है, आईसीआईसीआई पोटेंशियल लाइफ इंश्योरेंस है, आईसीआईसीआई लंबार्ड है, उसके बाद देखिए स्टार हेल्थ इंश्योरेंस है, जनरल इंश्योरेंस है, न्यू इंडिया इंश्योरेंस है। तो देखिए सारे के सारे इंश्योरेंस सेक्टर से जितने सारे कंपनीज है उनमें से नंबर वन पोजीशन में अभी कौन है, HDFC life insurance. हाँ, जब यहाँ पे एल आई सी जब आ जाएगा तब इस कंपनी का रैंकिंग सबसे ऊपर देखने को मिलेगा। मगर फिलहाल तो HDFC मार्केट में छाए हुए हैं। तो फिर भी इस कंपनी का देखिए परफॉर्मेंस आप एक बार देख लीजिए, किस तरीके से कंपनी साल भर में प्रॉफिट किया, आप एक बार इसको जरूर देखना चाहिए। यहाँ पे देखिए कंपनी का जो टोटल नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो 2011 में कंपनी लॉस किया था, 99 करोड़ का लॉस किया था। उसके बाद 271 करोड़ का प्रॉफिट किया, उसके बाद 400, 700, 700, 800, 892, 1100 पहुंच चुके हैं। कितना, 2018 में, जिस साल में सबसे ज़्यादा स्टॉक मार्केट में वॉलेटिलिटी देखने को मिला, सबसे ज़्यादा स्टॉक में गिरावट हुआ था। आप ऑटो सेक्टर में देखेंगे तो 2018 में सबसे भारी भरकम गिरावट ऑटो सेक्टर में देखने को मिला था। मार्केट भी क्रैश हुआ था, फिर भी देखिए ऑटो सेक्टर में बहुत भारी भरकम गिरावट देखने को मिला था। तो यहाँ पे फाइनेंस सेक्टर अच्छा खासा परफॉर्मेंस उस टाइम में भी देखने को मिला था। 2019 में 1200 करोड़, 2020 में 1295 करोड़ और मार्च 2021 में 1300 करोड़ का प्रॉफिट किया। अभी फिलहाल जो सिनेरियो है वो 1100। तो ओवरऑल बात करूँ, कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है, अच्छा खासा अपट्रेंड ग्रोथ देखने को मिला है। देखिए कंपनी का हर पैरामीटर मुझे पॉजिटिविटी में देखने को मिला है, फिर भी कंपनी उस तरीके से नहीं भागा जिस तरीके से भागना चाहिए था। कंपनी का सेल्स ग्रोथ भी देखिए अच्छा खासा है, प्रॉफिट ग्रोथ भी ठीक ठाक है। हाँ, थोड़ा सा आ, साल भर में थोड़ा सा कम हुआ, मगर रिटर्न ऑफ इक्विटी ज़बरदस्त है।
कंपनी आपको किस तरीके से रिटर्न दिया वो देख लीजिए। कंपनी हाल ही फिलहाल में देखा जाए अभी तक पाँच साल नहीं हुआ स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग होने के बाद, तो तीन साल का जो रिटर्न है वो 19 परसेंट है और एक साल का जो रिटर्न है वो सिक्स परसेंट नेगेटिव है। तो कंपनी अभी तक आपको नेगेटिव रिटर्न दे रहा है। फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ इस कंपनी के ऊपर आपको फोकस जरूर होना चाहिए। जो कंपनी कभी भी कर्जा नहीं लिया था, अभी फिलहाल सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड करोड़ का कर्जा लिया है। तो कंपनी का परफॉर्मेंस फाइव स्टार रेटिंग वाला है और कंपनी का रिजर्व भी देखिए धीरे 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 कितना ग्रोथ हो रहा है। पहले तो नेगेटिव में था, कोई रिजर्व नहीं था, तो अभी फिलहाल अच्छा खासा रिजर्व भी देखने को मिला है। कंपनी आपको किस तरीके से फ़ायदा दिया वो भी देखना चाहिए। यहाँ पे कॉर्पोरेट एक्शन आप देखेंगे तो कंपनी ने डिविडेंड आपको 2021 में आपको करीबन दो रुपीज़ का डिविडेंड दिया, 19 में आपको करीबन करीबन वन पॉइंट सिक्स थ्री रुपीज़ का डिविडेंड दिया और 17 में आपको वन पॉइंट थ्री सिक्स रुपीज़ का डिविडेंड दिया। मतलब कंपनी देखा जाए तीन बार आपको डिविडेंड दे चुके हैं। तो कंपनी का जो टोटल शेयर होल्डिंग पैटर्न है वहाँ पे देखा जाए तो कंपनी के प्रोमोटर जो था वो 80 परसेंट था और 80 परसेंट प्रोमोटर के पास शेयर होल्डिंग होना नहीं चाहिए, तो इसलिए थोड़ा सा शेयर को बेचा गया है। तो अभी फिलहाल 53 परसेंट होल्डिंग प्रोमोटर के पास है। और एफ ने देखिए कितना माल उठा के रखा, क्योंकि उसको पता है इस कंपनी में जब रॉकेट बनेगा कंपनी तो कोई नहीं रोक पाएगा। 30 percent hold promoter sorry F I ने खुद होल्डिंग करके रखा। डी एस बी माल उठाया है सिक्स परसेंट, करीबन साढ़े छः परसेंट बोल सकते हैं। और पब्लिक देखिए nine point three eight percent hold करके रखा है। यहाँ पे गवर्नमेंट मतलब अदर सेक्टर भी यहाँ पे पॉइंट जीरो थ्री परसेंट का होल्ड करके रखा है। तो ओवरऑल सबके पास इस कंपनी का हिस्सेदारी है। तो मेरे कहने का मतलब यही है। तो यहाँ पे देखिए मैं टेक्निकल चार्ट के ऊपर भी आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं वन मंथ का चार्ट पैटर्न आपके सामने ओपन करके रखा हूँ। देखिए वन मंथ चार्ट ओपन करके रखा हूँ। देखिए यहाँ पे मुझे जो फिगरेशन लग रहा है, बहुत बार एक लेवल को टच कर रहे हैं। अगर इस लेवल जब तक ना इस लेवल को ब्रेक कर पाएंगे तब तक कंपनी अप ट्रेंड में नहीं जाने वाला है, क्योंकि अभी तक उतना प्रेशराइज नहीं है, उतना प्रेशर नहीं है बाइंग बाइंग के लिए और उतना अप ट्रेंड नहीं है जिस तरीके से अप ट्रेंड होना चाहिए था। बहुत बार यहाँ पे सपोर्ट लिया देख सकते हैं, यहाँ पे भी सपोर्ट है, यहाँ पे भी सपोर्ट है, यहाँ पे तो बहुत बार सपोर्ट है और फिर से यहाँ पे भी एक सपोर्ट हुआ। तो बहुत बार सपोर्ट जोन को क्रॉस करने के लिए कोशिश किया मगर अभी तक क्रॉस नहीं कर पाया। यहाँ पे देखिए जो आ, सर, मतलब रेजिस्टेंस और सपोर्ट दोनों ही क्रॉस करने का कोशिश किया मगर अभी तक एक साइड बेसिस पैटर्न में धीरे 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 अप ट्रेंड में जा रहा है। तो मुझे लगता है ये टोटली सोया मतलब सोया हुआ शेयर है, जब जागेगा तो आपको रॉकेट की तरह परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो इस कंपनी में आप निवेश करके रखे हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए सोचिए, शॉर्ट टर्म के लिए मत सोचिए। लॉन्ग टर्म के लिए सोचेंगे तो बहुत अच्छा खासा आपको फायदा मिलेगा, क्योंकि HDFC ग्रुप के शेयर है और इसका जो पेरेंट कंपनी है वो HDFC है। तो जिसके ऊपर अच्छा खासा कंपनी का हाथ है वो कंपनी ऑब्वियसली फ्यूचर में अच्छा खासा काम भी करने वाले हैं। तो इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं तो होल्ड करिए और नया निवेशक निवेश करना चाहते हैं तो जरूर स्टडी करके निवेश कर सकते हैं।
तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।